नमस्कार, स्वागत है आपका सबसे बड़ा सवाल में और मैं हूं आपके साथ वक्ता। हमारा विपक्ष बातें बनाने में बहुत आगे है, लेकिन ये बातें नेताओं की अचानक से ईडी के सामने आते ही गायब हो जाती हैं। मुंह पर हमें नहीं पता का जवाब होता है। जो नेता ईडी की कार्रवाई को मोदी सरकार की बदले की कार्रवाई कहते हैं, उन नेताओं को जोर का झटका धीरे से Supreme Court ने दे दिया है। Supreme Court ने ईडी की गिरफ्तारी पर सवाल करने वालों को ये जवाब दिया है कि ईडी की गिरफ्तारी मनमानी नहीं है, यानी कि Supreme Court ने ईडी के पावर पर अपनी मोहर ठोक दी है। लेकिन ये फैसला ऐसे समय में आया है जब कई दिग्गज नेता ईडी की जांच के दायरे में हैं। ऐसे में बड़ा सवाल है कि Supreme Court के फैसले के क्या मायने हैं। इसी को जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, Supreme Court ने जो कल फैसला सुनाया है उससे अब विपक्ष का क्या होगा, क्योंकि कोर्ट ने साफ तौर पर कह दिया है कि ईडी का हर अधिकार जायज है।
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी के हाथ में Supreme Court ने ब्रह्मास्त्र थमा दिया, कहा ये लो ब्रह्मास्त्र और जितने दानव हैं उनका वध कर डालो।
जी। जी।
और यही जो अगर आप रिवर्स लॉजिक लगाएं
हम्म।
तो ईडी में तमाम भ्रष्टाचारी फंसे हुए हैं, ईमानदार लोगों के घर तो ईडी जाती नहीं।
जी।
और आप चोरी भी करें और सीना चोरी भी करें, किस हिसाब से? भाई आपके घर से नोटों का जखीरा निकल रहा है, करोड़ों करोड़ कैश आप घर के अंदर रखे हुए हो, ईडी आती है तो आप कहते हो कि संविधान खतरे में है।
जी।
आपके पास से दस्तावेज निकल रहे हैं कि आप ब्लैक मनी को व्हाइट मनी बनाने में आप शेल कंपनियों की मदद से हेराफेरी कर रहे हैं।
जी।
आपके पास से जमीन की, आपके पास से विदेशी बैंक की जानकारियां निकल रही है, आप कहते हो आपको छोड़ दिया जाए। क्या हमें चाहिए आजादी? जेएनयू में नारा, किस चीज से आजादी चाहिए? तो भाई ईडी से आजादी चाहिए था इनको।
जी।
Supreme Court ने कहा कि नथिंग डूइंग, और एक नहीं दो नहीं, बताइए ये देश भ्रष्टाचारियों का देश है। ईडी के खिलाफ 242 याचिकाएं,
जी।
कौन-कौन लोग जेल में पड़े हुए हैं? अनिल देशमुख सचिन वाजे से उगाही करवाते थे, वो पहुंच गए, भाई ईडी को रोकिए। चिदम्बरम खुद फंसे हुए हैं, जेल से निकल के आए हैं।
जी।
उनका बेटा महबूबा मुफ्ती, लंबी लिस्ट है, 242।
Supreme Court ने क्या कहा कि ईडी जो काम कर रही है वो प्रधानमंत्री मोदी ने जो बदलाव किए हैं वो बिल्कुल ठीक है।
जी। हम्म।
अब ये क्यों गए? ये तमाम लड़ने वाले कौन? मुख्य वकील ईडी के खिलाफ दोनों कांग्रेसी बड़े बड़े, अभिषेक मनु सिंघवी, कपिल सिब्बल, वो कह रहे हैं कि जो ईडी जिस हिसाब से काम कर रही है वो संविधान के खिलाफ है।
जी।
बिना एफआईआर दिखाए Sonia Gandhi को बुला लेती है।
जी।
भाई क्यों नहीं बुलाया जाए? बिना एफआईआर दिखाए अनिल देशमुख को अंदर कर सकती है तो Sonia Gandhi किस खेत की मूली है?
हम्म।
ऐसे तो इक्वालिटी इक्वालिटी की बात करेंगे आप, संविधान को बचाना उसी संविधान में लिखा हुआ है कि हर नागरिक कानून के दृष्टि से एक जैसा है। आपके लिए त्याग की मूर्ति होंगी, आपकी पार्टी की वो मालकिन होंगी, लेकिन कानून के दृष्टि में जो आम भ्रष्टाचारी है उसी तरीके से Sonia Gandhi को भी ट्रीट। ये लोग ये चाह रहे थे कि इस तरह का दबाव क्रिएट कर दिया जाए, 242 याचिका डालकर Supreme Court के ऊपर दबाव डालकर आप ईडी को पंगु बना दें। Supreme Court ने ऐतिहासिक फैसला दिया और प्रधानमंत्री मोदी के बदलावों को कहा ये बिल्कुल उचित है।
जी।
अब ये सब चीज हो रहा है कब? Sonia Gandhi पूछताछ कर रही है, उनकी पूछताछ चल रही है।
जी।
यह फैसला आया भी कब? Sonia Gandhi ED दफ्तर में सवालों का जवाब नहीं दे पा रही थी।
जी।
वैसे कुछ अपडेट दे दूं, कल जो पूछताछ हुई ईडी को सब कुछ मिल गया,
जी।
काम भर जो है वो पूरा वो आ गया। जो ट्रांजैक्शंस यंग इंडिया कंपनी जिसमें 76% स्टेक मां बेटे का है, 38 38 बाकी सब कांग्रेसियों का है, उनसे मांगा गया था कि भाई इस कंपनी का लेन देन का ब्यौरा आप दीजिए, उसी में ही मामला फंस गया
जी। जी।
क्योंकि फिर सवाल पूछे गए, भाई कांग्रेस पार्टी ने लोन दिया एजीएल को, नेशनल हेराल्ड को 90 करोड़ रुपया, कैसे दिया, कहां दिया, सिर्फ कागज पे दिया या कैश पे दिया, चेक दिया, उस पैसे का क्या हुआ, कहां खर्च हुआ?
हम्म। जी।
आपने जो ये पैसे दिए वो अखबार चलाने के लिए पैसे दिए या फिर आपने इमारतों की मरम्मत के लिए दिए?
और आपको यह भी बताइए कि आपके हाथ में नेशनल हेराल्ड कंपनी, पूरी की पूरी एजीएल कंपनी थी,
हम्म।
तो वहां क्या गतिविधियां चल रही थी? क्या आपको मालूम है कि वो किराए पे चल रहा था?
जी।
बार खुला हुआ था लखनऊ में, मुंबई में नेशनल हेराल्ड के जमीन पे मॉल बनाए जा रहे थे, दिल्ली में किराया लगा हुआ है, सरकारी दफ्तर खुले हुए हैं उसमें। ये माल कहां से आ रहा था, किसके पास जा रहा था, कौन खर्च कर रहा था?
जी।
Sonia Gandhi बिल्कुल चुप हो गई, कुछ जवाब नहीं दिया।
जी।
और ये सब कुछ हुआ, अब देखिए क्या हालत हो गई है। जनता तो कल उतरी नहीं, लेकिन डिफेंड करने के लिए उतर गए कौन? गुलाम नबी आजाद साहब।
जी।
और गजब बात उन्होंने कह दी। ऐसा लगता है कि जो युद्ध में थका हारा, युद्ध नहीं कहिए, बॉक्सिंग रिंग में दो बॉक्सर होते हैं ना, एक जीता रहता है, एक जो हारा हुआ होता है,
जी। हम्म।
जो पिटाई खा खा करके बिल्कुल चलने लायक नहीं बचता, उसे कुछ दिखाई नहीं देता। कांग्रेस पार्टी की स्थिति उसी तरीके की हो गई है। वो कह रहे हैं कि देखिए मोदी जी, ये हिंदुस्तान की परंपरा है कि जब भी युद्ध होता है तो सैनिकों को कहा जाता है कि भाई किसी महिला के ऊपर हमला मत करना, किसी बीमार के ऊपर हमला मत करना।
जी।
हमारी Sonia Gandhi तो महिला भी है और बीमार भी है। टोटल सरेंडर। क्यों? Supreme Court ने ब्रह्मास्त्र दे दिया,
जी।
कोई नहीं बचेगा। और ईडी जिस हिसाब से, और मैं आपको बता दूं एक बात और जो बताया नहीं गया कल,
जी।
Supreme Court ने कहा कि बहुत सारे केसेस हैं तुम्हारे पास, और लोगों को भर्ती करो ईडी में, और लोगों की जरूरत है, और यथाशीघ्र ईडी का स्ट्रेंथ बढ़ाया जाए, क्योंकि बिना ईडी के डंडे से हिंदुस्तान में भ्रष्टाचार खत्म नहीं होने वाला।
जी।
और मैं आपको बताऊं, आप Capital TV को देखिए, हमारे सीनियर एडिटर राजीव ने एक प्रोग्राम किया है, पूरा आंकड़ा जोर बाकायदा वेल रिसर्च वो प्रोग्राम है राज की बात में। पिछले कुछ सालों के अंदर ही, एक डेढ़ साल के अंदर मोदी सरकार ने इन भ्रष्टाचारियों से सवा लाख करोड़ रुपए जब्त किए हैं।
जी।
सवा लाख करोड़।
और बताइए, ये तो बहुत सारे बहुत सारे देश का इतना बजट भी नहीं होता, सवा लाख करोड़ ये भ्रष्टाचारी, और ये ऊंट के मुंह में जीरा है, टिप ऑफ द आइसबर्ग है।
जी।
अभी पकड़े कहां गए हैं लोग, और ये चले गए कि नहीं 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 छोड़ दीजिए, हमें आजाद कर दो, ये संविधान खतरे में आ रहा है। चोर को पकड़ो तो संविधान खतरे में आ जाता है। सरकार की तरफ से क्या कहा गया? सरकार की तरफ से यह कहा गया कि ये जो बीमारी है, ये जो ब्लैक मनी,
जी,
इसके जरिए ही देश में आतंकवाद, नक्सलिज्म, ये जो एनजीओ छाप देश विरोधी धंधा करने वाले लोग, ये सीएए का प्रोटेस्ट, ये किसान आंदोलन का प्रोटेस्ट, इन लोगों ने पूरे पॉलिटिकल सिस्टम को काले धन ने गिरवी बना रखा है।
जी,
और सरकार भी दहल जाती है, क्योंकि भाई आप प्रदर्शन कर रहे हो, आप उद्दंडता कर रहे हो, क्योंकि आपके पॉकेट में पैसे जा रहे हैं।
हम्म।
सरकार के पास क्या ऑप्शन है? सरकार के पास एक ही ऑप्शन है कि उठा पुठा करके उसको बंद किया जाए, अंदर किया जाए, हिंसा भड़क जाएगी।
जी,
ये चाहते हैं कि गोलियां चले, प्रदर्शनकारियों के ऊपर आप गोलियां चलाएंगे, बवाल मचेगा, पूरी दुनिया में हिंदुस्तान बदनाम हो जाएगा। क्या तो बहुत ही खराब स्थिति है, सिविल वॉर जैसा स्थिति बन गया, यहां पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा, कोई कंपनी हिंदुस्तान नहीं आएगी।
जी,
और यही इन लोगों की साजिश है। नौकरी भी मांगेंगे और नौकरी देने वाली कंपनियां हिंदुस्तान ना आए उसका भी जुगाड़ करेंगे। तो आज जो सबसे बड़ी चीज इस डिस्कशन से जो समझ में आ रहा है वो ये आ रहा है, Sonia Gandhi जैसे तमाम भ्रष्टाचारी जितने भी लीडर्स हैं
जी,
उनको जेल में डालने का ब्रह्मास्त्र Supreme Court ने कल मोदी सरकार को दे दिया।
ज्यादातर तो गिरफ्तार हो ही चुके हैं और जेल में सजा काट रहे हैं, लेकिन ईडी ने अपनी पूछताछ Sonia Gandhi से पूरी कर ली है। जिस तरह से आपने बताया कि सारे सवालों के जवाब ईडी को मिल चुके हैं, लेकिन अगर मिल गए हैं सारे सवालों के जवाब तो क्या अब राहुल गांधी और Sonia Gandhi की गिरफ्तारी भी होगी?
बिल्कुल होनी चाहिए, ये तो रियायत हो रही थी। आप ये समझिए, Supreme Court के फैसले के पहले ये क्या कह रहे थे? Sonia Gandhi को बिना एफआईआर दिखाए पूछताछ के लिए बुलाया गया, ये अन्याय हो रहा है, ये पॉलिटिकल वेंडेटा। Supreme Court ने कहा बिल्कुल सही किया है, ईडी कोई पुलिस नहीं है जो ये सीआरपीसी के तहत वो काम करे कि एफआईआर दिखाइए, भाई आपके खिलाफ नोटिस आया है, फिर आपसे पूछता।
जी।
नो, ये इतने शातिर, इतने पावरफुल, इतने बड़े बड़े लोग हैं कि इनको अगर भनक लगी तो सारे सबूत कहां हिंद महासागर में गायब हो जाएगा, कोई पता ही नहीं कर पाएगा।
जी। जी।
अभी देखिए, कट्टर ईमानदार मंत्री एक जला जेल के अंदर में है, वो ईडी की हिरासत में है।
हम्म।
क्या कर रहा था? कहा तबीयत खराब है। आई नेताओं का तबीयत तुरंत खराब हो जाता है।
जी।
ईडी पकड़ती नहीं कि उनका हाजमा खराब तो इनका हार्ट बीट खराब, इनको सांस लेने में दिक्कत, पेनक्रियाज में भी दिक्कत हो जाती है। बताइए वो पार्थ चटर्जी। तो ये जो नटवरलाल केजरीवाल का जो स्वास्थ्य मंत्री
जी।
बहाना बना करके वो था हॉस्पिटल के अंदर, और ईडी के अधिकारियों ने एक इमीडिएट औचक निरीक्षण, है ना, जब वो पहुंचे, दरवाजा खोला, मालूम चला वो तो बिल्कुल ठीक है, बेड पे लेटा हुआ, बगल में पत्नी है।
जी।
अजीब कहानी है। कमरे के अंदर पत्नी कहां से आ गई भाई, तुम हिरासत में हो और कोई मास्क वास्क भी नहीं पहना हुआ, कोई ऑक्सीजन नहीं, कुछ नहीं, आराम से लेटा हुआ मस्त।
जी।
और जैसे ही ईडी के अधिकारियों को उसने देखा, सत्येंद्र जैन चोर की भांति तुरंत ऑक्सीजन मास्क लगा लिया। अब भाई ऑक्सीजन मास्क लगा दो, ऑक्सीजन चालू कौन करेगा?
जी।
वो बंद, नाक लगा लिया कि नहीं, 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 बड़ा तबीयत खराब है। और जो आईसीयू में भर्ती है, और आईसीयू ऐसा कि कोई मशीन काम नहीं कर रहा। एक होता है ना जो पूरा ओवरऑल जो वायर वायर लगे होते हैं, स्क्रीन पे चलता रहता है कि हार्ट बीट कितना है, तो ये कितना है, वो कितना है, कुछ नहीं, सब ऑफ।
जी।
पत्नी जी बगल में बैठी हुई। तो ऐसे ऐसे लोगों के साथ क्या किया जाए? इनको निमंत्रण देकर के पकड़ा जाए। ये कितने पावरफुल है, कैसे पावरफुल है। अब जिस हॉस्पिटल में वो अंदर है, मालूम चल रहा है कि उसके डायरेक्टर को इसने ही नियुक्त किया था।
जी।
उसके हॉस्पिटल के वेबसाइट पर जाइए तो देखिए उसका चेहरा चमक रहा है, और हिरासत में उसको आपने बिठा लिया बगल में, तो यही होगा। तो इस तरह के पावरफुल लोगों को पकड़ने के लिए ईडी को सशक्त करना आवश्यक था, और सुप्रीम कोर्ट को धन्यवाद कि उन्होंने इस नीड को समझा और इस तमाम भ्रष्टाचारियों के खिलाफ जो ईडी कार्रवाई कर रही है उसको प्रमाणित किया उसको प्रमाणित किया और यह भी कहा कि जरा अपनी जनसंख्या बढ़ाओ, इस देश में बहुत भ्रष्टाचारी हैं, तुम अभी जितने तुम्हारे पास लोग हैं इतने में तो कई साल लग जाएंगे, तो थोड़ा जल्दीबाजी करनी चाहिए।
जी। जी।
मुझे लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी आज सारे जजमेंट को बहुत अच्छे तरीके से वो पढ़ सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, और इन भ्रष्टाचारियों के पैसे को ही अगर बाहर निकाल लिया जाए तो हिंदुस्तान रिच हो जाएगा।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
विपक्ष के बड़े-बड़े नेता ईडी की रडार पर हैं, कईयों की गिरफ्तारी भी हो चुकी है, खातिरदारी अच्छे से की जा रही है। ऐसे में ईडी के पावर को Supreme Court का साथ मिल गया, जिसके बाद दिग्गज नेताओं की सांसें ऊपर नीचे होने लगी हैं, क्योंकि अब इनके पास ये डायलॉग नहीं होगा कि मोदी सरकार ये सब कुछ करवा रही है। घोटाला होगा तो जेल में ही पटका जाएगा। सबसे बड़ी परेशानी इस वक्त Sonia Gandhi को होगी, जिनकी पूछताछ तो पूरी हो गई, अब बारी गिरफ्तारी की है। फिर किसी और मुद्दे के साथ हाजिर होंगे, बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।